नमस्कार, मैं हूं राहुल तिवारी और आप देखना शुरू कर चुके हैं Arth Parkash TV। भगवान गणेश, जिन्हें गणपति, विघ्नेश्वरा, विनायक और हजारों अन्य सार्थक नामों से जाना जाता है, उनका जन्म भाद्रपद के चतुर्थी तिथि शुक्ल पक्ष अर्थात चंद्र के उज्जवल चरण में हुआ था। आज दुनिया भर में भक्त भगवान शिव और माता पार्वती के पुत्र गणेश की जयंती मनाते हैं। कोरोना जैसी महामारी के कारण इस बार पूजा लोगों को अपने ही घरों में करने की हिदायत दी गई है। इसी को मद्देनजर रखते हुए बॉलीवुड और कई चर्चित चेहरे इस तरह अपने गणेश मतलब गणेश चतुर्थी को मना रहे हैं। तो पहले बात करते हैं महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और उनके परिवार की। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह उद्धव ठाकरे और उनका परिवार अपने घर में गणेश बप्पा को लेके आए हैं और उनकी पूजा अर्चना श्रद्धा भाव से कर रहे हैं। ऐसे ही कई फिल्म स्टारों ने बप्पा को अपने घर में स्थापित किया और श्रद्धा भाव से पूजा अर्चनाएं की। आपको बताते चले कि सोशल मीडिया पर सबसे ज्यादा फोटो सुशांत सिंह के प्रशंसकों द्वारा शेयर की जा रही हैं, जिसमें सुशांत सिंह गणपति को अपने घर ले जाते हुए दुकान पे खड़े हुए हैं और दूसरी फोटो में आप देख सकते हैं कि किस तरह सुशांत सिंह ने गणपति को अपने हाथों में उठाया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कभी आपने ऐसे गणपति देखे हैं जो दूर से देखने पर हंसते हुए दिखाई दें? एक ऐसा खेत जहां पे कुछ लोगों द्वारा बहुत ही बड़े स्केल में तकरीबन एक से डेढ़ एकड़ के एरिए में एक ऐसे गणपति का निर्माण किया गया जो हमेशा हंसते हुए दिखाई देते हैं। ये निर्माण 45 दिन में किया गया। ये देखिए। आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि गणेशोत्सव के दौरान डेढ़ दिन, तीन दिन, पाँच दिन, सात दिन और ग्यारह दिन का एक पूजा उत्सव किया जाता है। अवधि मुख्य रूप से प्रत्येक परिवार संगठन की परंपरा पर निर्भर करती है। पूजा के बाद लोग पानी में डुबकी लगाते हैं और बप्पा को विदाई देते हैं। इसी अनुष्ठान को गणपति विसर्जन कहा जाता है। अब तक के लिए बस इतना ही। फिर लौटूंगा आपके लिए कुछ बड़ी और रोचक खबरें लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद और बने रहिए हमारे साथ।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।